आपना चित है कि साड़े अस्थानां ते लिखतां विच बोलनां विच हुन बंद हो जानी है चाहिदियाने जद सानु इतनी कुसूज आ गई कि आप गुरु गोविंग सिंग जी महाराज ने उन अप्रती बचन ते हुकम कर देते फिर इसाड़ी समय तो उते है कि साड़े का रिच ते फिर क्यों बैस तुर दे या कोई इनसान आके बखेडा क्यों फांदा गई एक बैस ते ए है कि अमरत दी दात लेनी चाहिए कि ने लेनी चाहिए अमरत किस वे ले च्छकना चाहिए कि किस वे लेनी च्छकना चाहिए अमरत दी दात किस कोलो लेनी चाहिए ते किस कोलो ने लेनी चाहिए एहुन बैस मकमल तोरते बंधो जानी चाहिए क्योंके आप गुरु गोविन सिंग जी महाराज ने जद सिंगासन तो हेठां आके अठ जोड के पंजाब प्यारया नूं के मैनू भी अमरत दी दात देओ तो उस वेले असी नाचीज कौन हाँ असी ये सडकां ते रुरन वाले किनके कौन हाँ जो बैस कर सके गुरु गोविन सिंग जी तो वड़ाब कोई धानी ने कोई पेगंबर ने कोई जोदा ने कोई तीर अंदाज ने कोई संसानी तोरते स्याना ने जे ओ आख देने मैनू अमरत दी दात देओ ता असी क्यों बैस विच्छ पैए सानू के में कोई आख सकदा है या कोई बोलदा है या कोई दिलील देनदा है के अमरत दात लेनी चाहे दी है अम्रत आप पान करो, अम्रत छको, अम्रत दे होर वारे शब्ल जो कहन दे हन क्योंके साधे इतिहासी दे लिखिया है जद आप ने पंजानू अम्रत दी दाद दे दिती ते सिंगासन तो ठले आके ए बचन बोले सन मैनू उसे तना अम्रत पिलाओ मैनू चंगा लगता है जिवें तुसा मेरे को लो ले आ है ताप पंजा विच्चों पंजाई बोल पे या एक बोल पे आ साधे को लो बिलकुल यो होना कल गी वाले आ कितेनू अम्रत दी दाद दे ये क्योंके जो तुसा सानू दाद दीती साधे शक्ती नहीं कितेनू अम्रत दी दाद मोड के दे ये उस वेले महराज ने किया सी निर संकोच होके बेच जिजग होके अधे बगहर किसे संकोच तो मैनू अम्रत दी दाद देओ इस तरह दाद देओ जिवें गुरू नानक ने गुरू अंगज नू बनाया है इस तरह मैनू अम्रत छिका के खालसा बनाओ हुन आप यसी फैसला कर लिए कि जो दिन नेड़े आ रहा है जिस नू असी उन्नी सो नेड़े नेड़े दाद दिन केंदे हा त्रेसो साल हो जानगे खालसा बने हुएनू उम्रा साधिया निस्व सधीतों के यादिया वद होगी नहान के यजे चड़दी जवानी विचहन उनागे मेरी ये बेंती है के हुन उसमा आगया है के सारे ही एक वारी ये मन अंदर परन कर लेन के असी गुरु वाले दा बनना है ए बैस जिसले मुक जाएगी फिर सानू ख्याल पैदा होएगा के इस दाथ नू असी पाई ए बखरी गल है के जिसले ले गुरु गोविन सिंग जी महराज नू अमरती दाथ देदिती रैती देड़ करा दिती अते सारी ओमर्यादा दस देती ता पंच प्यारे कैन लगे कलगी वाले आ तेरे ले एक होर रैत है जेरी तू दसी सी न ओस न तेनू दस देती पर क्योंके असा आपनू अमरती दाथ दिती है इसले तेरे ले को होर रैत है ओ रैत ए है जब कभी पंथते पीड बने ते वक होके तमाशा ना देखी विच सपाई होके लड़ी एह मैं समझना उना पंजयाँ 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 दी सब तो वड़ी सियानग जो है इस सियाने सन के गुरू गोबिन सिंग जी नो एक वक्री रैत दे दिती के कदी खाल सा गुरू गोबिन सिंग तों बगैर अपने आपनों मैसूस ना करे किदरे ए न हो जाए इसी दात देन वाले हां ए उनने एक सानुखोर पक वी दस देटा पावें पंज प्यारे संपूरन हन पर एक अदी न पुलना के गुरू गोबिन सिंग जी महाराज तों बगैर साड़ी घती नहीं है अते दूसरा ए बैस भी हुन रोक देओ के गुरू गरंद सहेव तो बाद कोई सरीरक तोरते गुरू हो सकदा है कोई व्यक्ती तो औरते गुरू हो सकदा है एक कारण ते बड़ा सपष्ट है आप गुरू नानक साब कहगे सन अते तुसी भी हुन जान देओ जिनना नू जरा कोई साबदा गिंती हों दिये स्वाल नहीं जिनन गिंती हों दिये और जान देने के दस दा हिंद साब कम्पलीट होंदा है तो और टेलिफून ते की यारा हिंद से ने तेड़ा कह रहा है जिदे कोई हुन टेलिफून नहीं है टेलिफून ते कुल दस हिंद से ने अते दसानाल जिसनू मर्जी जिस वेले मर्जी जिसनाल चाहे तुसी गल कर सकती। दस हिंदसा कम्पलीट हिंदसा है। उस तो बाद कोई हिंदसा नहीं हो सकता। उस तो बाद कोई चीज उस थांते दिखाई नहीं जा सकती। ते फिर अठ जोड के पुछना उननों जड़े यारवां बारवां निदेरवां ठारवां उनियां यह होड कोई बन पेंदा है गुरू नानक पिता ने दस जामे तारे दस पात्षाईयां आयां दस पूरा कम्प्लीट हो गया उस तो बाद किसे दिहो लोड है उस ते लगी नहीं किदे सकता कोई इनसान उस तो फिर लाई नहीं किदे सकता जो किसे ने कुछ लेना है ए दस विच पूरा है इस करके गुरू गोबिन सिंधी पिता ने मेर कर दिती कि आपने गुरू गरन साहिब अगे आप मठा टेक के आख दिता आज तो बाद कोई व्यक्ती गुरू नहीं होएगा कोई स्रीरक तो उरते गुरू नहीं होएगा ए बैस क्यों हों दिये किस लिए हों दिये इस ता कार्ण सिर्फ एई है कि असी लोग अजे पश्वांदी शकलिच पिर रहे हां असी अजे तक अपनी आत्मावल देखिया नहीं है जिस वेले जरा कूछ चात मार के आत्मावल देखनगे अपने आप रोशनी हो जाएगे जिनना लोकाने ओ मनो वग्यान पड़े है जड़ा अंदर दा वग्यान है उन आदाए कहना है कि हर इनसान चार ही स्टेज़ां जो निकल दा है सब तो पहला ओ पचु है अधे फिर कलपना वे चला जान दा है जिसनों अंग्रेजी चे कहन देने फेंटेसी फिर हवाई के लिए बना दा है कोई अजे तक दुनिया ने मनुख नहीं हाया जिसने कदी कलपना ना कीती होए जिसने कदी फिर्टेसी ना कीती होए जिसने कदी कोई ऐसा ख्याली ख्याल नपकाया होए कि मेरी पूरी कार ए दुजी स्टेज है हर इनसान ते आएगी तीसरा है जरा को तन जरा को खुबसूरती जरा को माल जरा कू ग्यान आएगा ते तीसरी स्टेज है सोशल एनिमल इनसान समाजिक जानवर बनना चाहेगा कोई पाल्टी दा काल्ड आया नहीं सवेर तो प्रोग्राम बने या नहीं बस उस दा एक ख्याल रहेंदा है कि मैं सोशल जो बनी होई सोसाइटी है इसनों केंदेने सोशल एनिमल हर इनसान उस जानवर दी तरह जिते भी कोई सोशल समाजिक बात हो रही है ओठे अपना सिर उचा करके दसना चाहनदा है जे उसने सो बलाए दो सो बलाएगा जे उस बेवकूफ ने पंग्रेदी कोई चीम बलाईए ए फिर नाचवाली बला लवेगा जे उसने कोई किसे अस्थांते जाके बेवकूफी करके शराब पलाईए ए होर उसनों किसे होर थांते बलाएगा सारी दुनिया मनुब ग्यानी अजदी दुनिया दा सब तो स्याना बंदा जिसनों कार गुस्ताव जुं केंदे हन केंदे ने तीसरा इनसान सोशल एनिमल है याँ ए पशू है याँ कलपना विचरेंदा है याँ समाज अंदर जानवर वांगों विचरदा है पर केंदे कोई विरला है जो शब्ज रही सुर्थनों विन दा है कोई विरले होनगे जिना शब्ज रही सुर्थनों विन लिया है ए फिर साड़े कोल स्वाइग गुरु गरंद साहिब तो कोई रस्ता नहीं है कैसी शब्ज रही सुर्थनों विन लिये अते जिसले सुर्थ विन नी जाएगी फिर सरीर कदीवी आत्मवते पहरू निहों लगा इस करके सानुहुन बैस बंद कर देनी चाहे दी है कि किसे इनसान को कोई दात है कोई वस्तू है सारी वस्तू शब्द विच है शब्दी ने सब कुछ देना है अते सुर्थ तक किसे होर दी रसाई नहीं है सुवाए शब्द तो इस करके गुर्गोविन सिंग जी महाराज ने अमरत दी दात दिती असी हजार दी हाजरी सी वी हजार ने अमरत पान कर लिया करां करानों चले गे जित्थे जित्थे जाके पुझे उत्थे होर बैस चुरू होगे असी तो गुर्गोविन सिंग जी को लो ए सिखके आए है जेड़े करांच रहे गे सन हुकम नाम आपनों यहाद है न महाराज ने हुकम नाम आए दिता सी के जे तो हड़े कहरविच दो हन ते एक अनंदपुर साब आजाओ ते जे तो हड़े कर चार हन ते दो अनंदपुर साब आजाओ जे दो सिखने ते एक अनंदपुर आजाओ चार ने ते दो आजाओ जेड़े बाकी रहे गे सन उत्वी सथ हजार ने अमरत दी पान अमरत पान नहीं की था ए फिर सारे हिंदोस्तान अंदर देश बदेश दे अंदर बड़ी चर्चा होगी ए गुरु गोविन सिंग ने की हुकम दिते ने ए विचारे जेड़े अमरत पान करके गे सन समझा ना सके ए ते कैन लगे ऐसा नुदात देती गुरु गोविन सिंग जीन ओ फिर अको सवाल कर लगे जमें तुसी आप देखे स्वाल होने शुरू हो जान देने काबल दे सिखाने एक चिठी गुरु गोविन सिंग जीनों लिखी तवाडे हुकम नसार उत्थो अमरत दिधात ले आएं हाँ अते हुन इस नगरी विच आगे जिसले अमरत दिगल करने या कुछ लोग साड़े गल बेंदेने खेंदेने इतनी किरपा करो अपनी हथी सानु हुकम नामा पेजो ताके असी काबल दी संगतनु पढ़के सुनाईए के जो तुसा सानु अनंदपुरी चिक्या है असी ठीक सुना रहे है आपको छिठी समा लग गया चिठी जवाव देंदें में समा लग गया गुरू गोबिन सिंग जी ने छबी जेट सतारां सो चुवंजा समतनु जो अंग्रेजी देया साब नाल पंजी मैई सोलां सो निड़िन में बनदा है हुकम नामा काबल दी संगत नो लिखिया मैं ओ पहला इन बेन आपनो सुनान लगा ताके कदी कोई अंजान सिल्फिरा या कोई ऐसा इंसान आके ए बैसा शुरू न कर दे वे साड़े कर दे अंदर उनकी नात समा लग गया त्री मार्च सोलां सो निड़िन उस दिन दी वसाखी सी जिस दिन अम्रदिदात मिली अते पच्ची भई सोलां सो निड़िन आपने हुकम नामा जारी कीता दो मेने लगे काबल तो चिठी ओनी है काबल तो जवाब जाना है आपने ए हुकम नामा काबल की संगत जोग लिखिया ताके कदी कोई इनसान किसे वेले आमन वाले सदी अंदर या आमन वाले समय अंदर बैसा इचना पवे आपने शबत सन खंडे दा अमरद पंजा तो लेना मते किसे एक खरो लेना शुरू कर देओ असे अमरद ले आए हैं किसे वेले ए आपने लिक हुकम कीता पंजान तो खंडे दा अमरद लेना केस रखने ए साधी मोर है कदी कोई मोर तोड़ देवे ते ओ ते लफाफा कबूल ही नहीं हुंदा ते जे एथे कोई मोर तोड़ जाएगा कोई अंजान पुने अंदर ते दरगाज के में कबूल हुएगा ए हो नहीं सकता कबूल हुएगा ताँ दो शबद लिखेने केस रखने ए साधी मोर है कच किरपान दा रिसा नहीं करना इना दोनानू कोल रखना पैनना लाके परानस उट देने अते सर्ब लो का कड़ा हाथ में पैनना अते तुसी आप देख रहे हो चलो हुँटे कुछ कट गया है अते शुक्र आ कटिया है अगे अजे मुडे दा मंगना हुंदा नहीं ए उस अस्थान ते आके ए कड़ा कलगी धर्दा लुआ के केई मुरख संगतिची बैठे हुए उनु सुने दफ़ा देने अते अगे देख देसा हुँट कुछ कटिया है कुछ शुकर है थोड़ी थोड़ी सूज आई है अजे ते उस नाल उदा मंगना ही हुआ है ते गुरू गोबिन सिंग नाल जो व्याया है गुरू गोबिन सिंग नाल व्याया तोड़ लिया ते पता दी उसने आके की मेरे नाल करना है उस दूवलों पे जिया इस ते कड़ा पा लिया इस करके हो रहे हैं उनु कड़े दे अर्थ पता ही नहीं है अते ठीक किया सी परफेसर पूर्ण सिंग जी ने एक कड़ा इस गर्ली निशानी है मैं गुरू गोबिन सिंग जी दे ख्याला नाल व्याया हुए हां अते हुन तो सी दसो जिस दे हथि सुने दा कड़ा है पर गुरू गोबिन सिंग जी पात्षा दे दिती होई दात नहीं है ओ फिर किस तरह संसार भी तुरेगा ओ कि मैं कैसकेगा मिले सिरू पर ठाड़ा गुर्सूरा है इस करके आपने हुकम जिता के सर्ब लो दा कड़ा हाथ में पैनना दो में वक्त केसां की पालना कंगेस्यों करने अते सरब संगत अपाक्या का कुठा खावे नहीं तमाकू जगत जूट न वर्तना पारतान एक एक शब्द पिता ने सानु समझान वास्ते लिखिया था कि आउंग वाली सदी अंदर कि दे एना शब्दान दे सहारे असी लोग आज सिरु चा करके कह सकने या कि कलगी वालिया तेरी गल दुनिया बड़े तेहान ना मन रही है हुन निरी सुन नहीं रही पारतान गामी नहीं होना एथे उन्दे को काबल दी संगत नू एक वक्रा शब्द पेजिया है रेद विज्वेई दस्या है पारतान गामी नहीं होना हुन ते पड़े लिखे जान दे लेना एक बिमारी हो राव ही है इंसान परतन गामी हो रहा है जिसनों अंग्रिजी चे कहने देनी गे परसन जी ए वाई जे ने हुन परतन गामी हो रहे हन अ ते ऐसे इंसान अमरिका विच या योरोपिच यहुर थावांते पैदा हो रखे हन उसले सब्तो बड़ी बिमारी परतन गामी होन दी काबल विच सी इस करके हुकम नामे नूं साफ कर दियां समझा दियां क्या परतन गामी नहीं होना पन्या मारने वाले से मेल नहीं करना मीने मसंदिये रामराये अते गुर निंदक दी संगत नहीं करने गुर्बानी पढ़नी वहे गुरू वहे गुरू वहे गुरू जपना गुरू की मत रोज लेनी ए आपने फिर दस्कत गीते ताके किसे वेले कोई इनसान अजदी दुनिया अंदर नहीं आउन वाली दुनिया अंदर भी गुरू दे हुकमानू तिहान नल सुनेते पड़े हुन पहले हुकमनू ज़रा को तिहान नल देखिए केस साड़ी मोर है केस दे ठीक अर्थ एहन वहे गुरू ने जिस वेले खुबसूर्टी दी शकल बनानी है या खुबसूर्टी दा कदी कोई चितर बनाना है या खुबसूर्टी दा कोई चिन दसना है ते केंदेने केसां दे बगएर उपूरा नहीं हो सकदा अते एई गल गुरू नानक पिताने कैई सी के सोने नक जन लमडे वाला एक केस खुबसूर्टी दा आखरी चिन है जिस वेले कदी ultimate sense of beauty दुनिया नो आएगी जेडी आ रही है कोई नो कोई खुबसूर्टी दी आखरी शकल दे है ये ते समनी शकल है न के स्वारना नहाना या कॉस्मेटिक लाने इबारली शकल है पर कोई खुबसूर्टी दी आखरी चिन है अते एक गुरू पिता केंदेने एक केस है असी ते तजर्बे नी न कर दे सानु ते दात मिल गई अते मुफदिच मिल गई हुकम राई मिल गई अज़ सारा यौरप सारा पच्छम या सारी दुनिया इसे तजर्बे ते लगी हुई है के केस रखन दे नार केस ता ताहरनी होके इंसान अंदर केड़े केड़े गुन अपने आप आ जान देने अते एक युनिवस्टी है सैन जोज केलिफोर्निया इंदर इंदर्श्टी है इसने पिछले अठ दस सल लाके एक केसा नो केसा धारी देखे अते जो केसा दे नहीं ताहरी उननों कठेया करके तजर्बे तो बाद इनने फिर अपना सिटा सानों दसेया के जो भी केसा धारी है उस विछ और गुन ते हैं होनगे पड समने गुने जरूर दिसनगे सबतु वड़ा उस विछ असल मरद होएगा रस परिया होएगा परमा होएगा संपूरन होएगा सोना होएगा इरादेदा पक्पा होएगा अते कुधारचित होएगा लंगी नजर वाला होएगा चोड़े हिर्दे वाला होएगा अते उना ने अंग्रेजी विचसानों जो पेजिया लिख के सारी दुनियां दिया अखबारां रसालें वे छपया उना ने आखिया एह है केस तहरी जो कलगी धर पाध्षा दे गया है जिसमें मी केस तहर लखे हन केसान दी भेद भी नहीं कीती ओ मेस्कूलन है मैच्योर है गुड लुकिंग है साफ स्पोकन है सेल्फ कॉन्फिडेंस है क्रेजियस है लिबरल है नान कॉन्फरिमिस्ट है अते सब तो वड़ा इंडस्टियस है ओ कदी छकदाई नहीं है ओ एजेरा गुन उस वेले पिताने सानू हुकम राइं देता अज मैं समझना अते ओ बच्चे जेरे सिर्फ रोजी ते किर्द लई केसानू ना समझी नल कर देने ओ जान लैन के सवाय तके तो ओना दे पल्ले कुछ नहीं पहना अते जिसने में गुरू गोबिन से दी दे हुकम रताब केसानू उतार रिया है दूसरा आप जान दे यो एक केश गड़ है एदान जिते केसान दा हुकम होया उदाना केश गड़ है हुन भी केश गड़ है अनंदपुर साहिव अंदर इस दे अर्थे ने के जितने केस दा किला मजबूत करोगे उतना अनंदपुर मजबूत हुएगा मेरा ख्याल है इस तो असान तरीका असान दस नहीं सकते जे अनंदपुर मजबूत करना है ते केश गड़ मजबूत करो ते केश गड़ दी को हो बड़ी सिEO हो दीए गेले आंदी जय कोई बारों हमला करे ना ते किले दी दिवार अंदर शगाफ पैजयान दै जयरे अंदर किले दी हुन देने ना ओ कोशिश लान देने दिवार जल्दी इसनू पूरियां कर लेए, ठीक कर लेए, रोक लेए फट पता लग जान दे हमला हो गया है इस तो बड़ा असान तरीका हैं दे कोई नहीं न किसानों फट पता लग जान दे साड़े ते हमला हो गया है किसे बार लेदा पहला हमला केशां उते हुंदा है जिसलिए कोई केस उतार रहा है केसां दी बेद भी कर रहा है समझ लो ओस केश गड़ जो है या जिस स्थान दे असी आज राखे हैं इस दे उते हमला कर रहा है दूसरे जिरा कोई अंदरों नसे भी पता लग जान दे है गड़े चोके में नसेगा या चाल मारके नसेगा या सन मारके नसेगा ए जितने केस गतल करान वाले हम ए समझ लो सन मारके क्रू गोबिन सिंह दे धर तो नसना चांदेने इस करके आपने केश गड़ थाइ नाई मराखे दिता ताके केश गड़ मशबूत होएगा अनम्जदी अवस्था प्रापत होनी शुरू हो जाएगी एहुन बैस करन दी लोडने के फलाने कुल केस सन फलाने कुल नई सन सानु हुकम है के केस रखने हन अते केस साड़ी मोर है दूसरा हुकम होना ने की तासी कंगा दोए वकत केसां से पालना करनी इस दे अर्थ साफ ने सुचमते है पर सब तो बड़े सुचेती है केस दे ठीक अर्थ ने सुचते सुचेती सुचेत रवेगा इंसान जे कंगा विक केस रखदा है ते केस ना कंगे नाल केसां दी सभारदा है उस दी सुचेती काइम रवेगी बोडी सुर्द काहिम रवेगी इस करके सानूना ने कंगादेता के सुचेत अते सुच्ड दीक निशानी है किरुपान दे बारे सारी दुनिया हुझ जान गई है किरुपान दो अखरांदा मजमुःँ है किरुपाँ अते अन एक दो अखरान चुड़के बने हैं किरपान अधे हिंदुस्तान दे आइन विच हिंदुस्तान दे विधान विच एक तहरा विच उस वे ले दे मेंबर पार्लिमेंट ने जेडे सन साड़े एक जोर नाल पू आया कोई किरपान साड़ी रहत दा हिसा है उदे विचे शबद पैगे कि सिक्स आर अलावट टु कैरी किरपान इर्रिस्पेक्टिव आफ इस लेंग्ट एनिवेर इन इंडिया पहावे है कि किरपान ऐसी है जो सिक्क नू इस गल्दा ग्यान देंदी रहन दिये कि सिक्कोल किरपा है या आनले मर्दा है होरी स्कोल कुछ नहीं है उसे ले भी बड़ी बैस होई ये पारलीमेंट अंदर कि तुसी किरपान दिथावे तलवार क्यों नहीं लिख दें इस ता जवाब एक ते बड़ा आसान है कि गुर्गोविन सिंग्जी महाराज ने शस्तर नाम माला एक बानी लिखी है जो दस्म गरंद वीच है कि जितने शस्तर महाराई देवेले पर चलत सन उनना दी उनने एक माला लिख दिती ना है शस्तर नाम माला ये किरपान शस्तर हुंदी न कि ओध्यो दोस्व दोस्व तुर्यासी शस्तर न दर आई जुरूर उनद 17 283 शस्तर न दी आपने नाम माला लिखिये या इंट कहलो करवीदर पात्षा 283 शस्तर चला सकते सन ऊनना किरपान दर शस्थ नहीं दिन माथा ठंकना चाहीदा है कि शस्तर नाम माला अंदर किरपान क्यों नहीं लिखी इस दाद दूसरा अर्थ हो गया किरपान अत्यार नहीं है किरपान शस्तर नहीं है किरपान पावर रिद आनर है ए ते यहां आन वासते है यहां किसे दे किरपा करके उठेगी ए फिर पार्लिमेंट अंदर उसरे ले दे होम मनिस्टर सरदार पटेल ने एक मुपट औरत जिदाना बेगम अजीज रसूल सी उनु जवाब इच किया सी बेगम तुम बार बार कह रही हो कि इस आइन ने किर्पान की जगे तलवार क्यों लिखी है मैं तुम्हें इतना बतला देना चाहता हूं कि तलवार जब किसी सिख के पास चली जाती है तो किर्पान हो जाती है बस इतना ही फरक है जिसले सिख दे हत्विच होएगी ओ अपनी सुर्थ कहम रखके चलाएगा योई सानु गुरु हर गुबिन पात्षा ने योई सानु कल्गी वाले ने इस करके किर्पान साड़ा अंग बन गया अजिए आपने किछेरा दिता किछेरे दे अर्थ वी एईने के जती है एए इंसान संसार अंदर अपने जे सारे एदे गुनने इनु संकोचना रखदा एए ठांधा दे उते जाके अपनी जेरी कामवाशना है उसनों पूर्या नहीं कर्या फिर्दा अजिए दूसरे एक कि से होर संसार दे उना गरंथा दे चलन दी या नहीं करदा क्यूंकि एक छेरा इस गल्दा चिन है कि एक छेरा पैनन वाला गुरुदा बन गया है आप जान दे हो जिसले ले वेद पाठ करना है एक गल बड़ी जरूरी ये वेद पाठी लई के ओ अनसीता कपड़ा पाए बा बाकी चीजां करे न करे एक ओद लिए बड़ा जरूरी है कि उनसीता कपड़ा पाए अते ये मुसल्मान लई है जिस वे ले वो मक्य जाएगा उसनों जे मर्द है ते अनसीती एक चादर जे औरत है ते उन दो चादरा उते भी अनसीता कपड़ा पाके जाना है इस दे अर् तेक चैरा बन नहीं सकदा ज़त तक सीता नहीं गया मेरा ख्याल है इस तो आला बात सानों गुरू समझार नहीं सन सकदे हरक चैरे दातारनी वेदान दे ग्यान वाला है अते वेद तो उच्चा है इस दो एक दात बड़ी असानी नल देगे इस करके आपने किया के विसाए नहीं करना इस तो बड़ी दात सानों आपने एद ती ताके असी लोग जिने बाकी चार हुकम आपने कीते हैं उना देवी पैरा देए उन तमाकू बारे किसे नों मिरा ख्याल है सानों दिलील दे हिंदी लोड नहीं है दिलीलां सारी दुनिया दे रहे है एकल इंजी मन वे चाया बैठे बैठे कुछ अपने हैं गीरां परावानार खास कर एस ते एस स्थान दे हैं कुछ सिखानार जिना वह सर्दे पुच्दे हन दात है सिंग सबादे मुखियानार इक गल में सुभावक जी कई के देखो हुन दुनिया कितनी चोटी हो गई है सारी दुनिया अपना मेसिज दे सकने हैं हून कोई मुखकल नहीं है कि तुसी कोई वकत खरीद के सिटलाइट दा जो भी चाहो गुरुनानक साब दे पुर्वते या कलगी धर पादशा दे पुर्वते या विसाखी ते दुनिया नो दे सकते हो एक असान तरीका है अते जिसले उ फैक्स म दुखाई जा सकती है पर सिगर्ट बारे कदी कोई चीज नहीं दुखाई जाएगी आजगी दुनिया है जिदे रही शायदे नो करोड़ रुपे लबने हैं पर इतनी इतियात सारी दुनिया कर रही है मेरे कहनदा पाव है कि सामुगी अपना जो तर्म है अपना जो चारी करोड़ आदमी देख रहा है कोई नो कोई परबंद होना चाहिए जो लगे होए ने कि सिगर्ट मारू है सानुमी नशादे तमाकू जो गुरू गोबिन सिंग दी दाद सानुमीली हुई है के नके ने इसनुमी नहीं सीवना एक मैं समयना बड़ी पहारी देन सी क्यो अचर्ण खराब नहीं करदा निर्या अखराब नहीं करदा बलके दस्म दवार ते भी हला सिगर्टी करदा है अदे जिस वेले सिगर्टा तुमा कोई पी लगे जे वो दस्म दवार विचर रहा है अपने आप उस्ता दस्म दवार खत्म हो जाएगा इस करके गुरू गोब पढ़नी है अते सिगड़ दा तुआ जिस वेले पहामे एक्टिव तोरते पहामे पैसिव तोरते पी लेया सोधर तुट जाएगा इस करके आपने हुकम दिता इसनों नहीं सेवना अते दूसरा अपाख्या का कुठा खावे नहीं इस दे अर्थ वियेशन के खान दी गुलाम कदी सिखने मनी नहीं है नालदा प्रा एपरचार करन लगते है जिस ने खुठा खा लेया है आसां तरीका से इसलाम देंदर उसनों दाखल करंदा इस करके महराज नी किया खान रहीं जो तेरे तरहमिच्द दाखल हो रहा है तैनों दाखल कर रहा है उस तो तुबचके रह तुसी आप देख रहे हो कुछ लोग सिर्व खान दी बात कहके तो हनू अपने इस कीमती तर्मनार कीमती विसेनल तोड़ देने इस करके महराज ने दूजा हुकम दिता कि कदी भी खान दी गुलामी हुकम ते गुलानक साथ दासी आपने साड़े कुलो प्रह ललेया कि अपाख्या का कुछा खावे नहीं कदी इसने गुलामी सहरनी नहीं है एस सुतंतर है तीसरा हुकम आप जान दी यो जो आपने दिता कि परतन गामी नहीं होना ए मैं कहके ताकि अजदी दुनिया अंदर या आउन वाली दुनिया अंदर ए हुकम सानु याद रवे हुन तुसी देख रहे हो जे सिगर्ट दी घल गुरू गो बिन सिंग्दी दी कई होई सारी दुनिया मन रही है मन जाएगी अते बड़ी छेती मन रही है जे असी उसनु पहमे मनानदा या परचारदा नहीं कीता यतन अपने आप दुनिया नो समझ आए कितनी मारू है इसे तरह ये भी संसार नो समझ आ रही है कि जे इनसान निजनारी के संग नहीं नहीं वदहा रहा तो ऐसी मारू भी मारी जा शिकार हो जाएगा जिस्दा संसार ते इलाज है ये नहीं है इस करके आपने सनु बचा लेया कि किसे वेले भी परतन गामी नहीं होना एक का नारी जती होए ये आपने हुकम दे के सनु उस संसार अंदर विच्रन दी जास सिखा देती ताके सरीर भी एस दा कंचन रवे आत्मा एस दी ओडारी मार दी रवे कदी पशु वाला जीवन जी के संसार तो ना जाए ए आपने साड़े दे रह्मत कीती सी जो हुकम नामा काबल दी संगत नु पे दिया ए हुकम नामा सारे संसार दे हुन्वी पर चलता है इस करके कोई उद्दम कोई उपराला जेड़ा दिन आ रहा है तेनिसो साल खाल सेदा जनम दिहाड़ा होरते इसी कुछ नहीं कर सकदे उदी देन नु एक गल कर सकदे हां के जिस वेले उननीसो निन्वे आवे एकीवी सदी इसी दाखल हों लगिये सारा पंथ जे अमरत पान करके इक अरदास करेगा कलगी वालियां तेरे हुकम अतावक देख सी तेरे बन गे यहां हुन सानु बुच्णा गे ना सुट हुन सानु संसार ते रोलन वास ते ना सुट ओ आप सुनेंगा सुनदा है उसना अपना ये बिर्द है के मैं लड़ांगा विच पंथ दे होके सिपाव मैं सपाई होके विच कार लड़ांगा सिर्फ तू रैत उसनु तार मैं इस करके आपनू एबात सुना लगा के गुरु तेख वहादर पाथशा ने जिसले अपने बेटे गुरु गोबिन सिंग जीनू नौ साल दी उमर अंदर चाती न लाके ए बचन के सन तुस्य अंगाजा लगाओ गुरु तेख वहादर दा सिर् कितना उच्छा होया होएगा अति बहुत या नो शायद नहीं पता जिस वेले आप पतना साब तो आये ने मा गुजरी नाल है मक्खो वाल पेंड़दा ना है कितना उच्छी बड़े सुर्थ वाले सन जिदा अंति कोई नी कलगी धर पाज़दा देखो मा दे नाल बेटा आ रहे है मिला प्योनू है कैसा रस्ता सानू दस गेने मा दी उंगल नाल है मिल प्योर है अंद्यासार की आखिया ने अनंद पेहा मेरी माए सत्गुरू में पाया कैसी सुर्थ वाला होगा कलगी वाला बाप नो देखके मुखचो निकले आखिये अनंद पेहा मेरी माए सत्गुरू में पाया मान तेरा शुक्र है कि मैंनु सत्गुरू ते जिदार होएं कि इतान गुरू गोविन सिंग का तान गुरू तेग भादर कहने लगे आज तो बाद इस मक्खो वालदा ना अनंदपुर होवेगा इतान अनंदपुर ना इस दापे आए कि एक आवास मूँचो निकली कि मान तू मैंनु सत्गुरू को लेके आई है पिता लेकिन देखन बाद कितना फिर चार चड़या ओभी इतिहासिच लिखिया च्छाती में लाके गुरू तेग भादर कैन लगे जिस कहर तेरे वर्गा बेटा है उस दे बाप नो कदी मायूसी नहीं आसके जिए बस मेरे अंदर ले चाहे हैं कदी कलगी धर पाद्शा इस दो करोड़ दे पंथविचों किसे एक सिखन उच्छाती न लाके कई जिस दा तेरे वर्गा बेटा है उस कलगी धर नो कदी मायूसी नहीं आसके जिए वाहिवर जी का खलसा